कुरुना को लेकर देश भर में लॉकडाउन जारी है सोनिया गांधी की ओर से श्रमीकों का किराया खर्चा वहन करनी की घोशना का प्रदेशा ध्यक्ष सचिन पाइलेट ने स्वागत किया है पाइलेट ने कहा है कि कॉंग्रिस पार्टी हमेशा गरीब और मजदूर के साथ खड़ी है और ये भी कहा कि देश को मजबूत बनाने में श्रमीकों की महनत का एहम योगदान होता है लोगडाउन के चलते अलगलग राज्जु में पिछले 40 दिनों से श्रमीक अपने घर से दूर भूगे प्यासे रह रहे हैं जिन्हें रेल के जरी अपने घर वापस आने की परमिशन मिली है लेकिन उसका किराया श्रमीकों से वसूला जा रहा है जो अश्रोबनी है उन्हेंने कहा कि जब विदेशों में हम चार्टर प्लेन करके लोगों को वापस ला सकते हैं तो यह गरीब मजदूर जो फंसेवे हैं उनको वापस आने का खर्चा केंदर सरकार को वहन करना चाहिए पाइलेट ने कॉंग्रेस सद्याक्ष सोन्या गांधी का धन्यवाद करती वे कहा है कि केंदर सरकार की ओर से श्रमीकों का खर्चा वहन नहीं करने पर कॉंग्रेस पार्टी उनका पूरा किराया वहन करेगी इस देश को मजबूत बनाने में जो हमारे लेवर हैं श्रमिक हैं जो लोग हातों से मेनद करते हैं वो लोगों उन लोगों का बहुत योगदान होता है और आज लोगडाउन के तहत वो 40 दिन से अपने घरों से दूर अलग-अलग राज्यों में भूके प्यासे तड़ रहे हैं अंतता जाकि उनको वापिस आने के पर्मिशन मिली है और वो जो रेलों से और ट्रेन से वापिस आ रहे हैं उसका किराया भी अगर उनसे वसूल आ जाए मैं समझता हूँ यह अशोबनी है इसके मैं निम्दा करता हूँ और यह लोग जो वापिस घरा आ रहे हैं इनका पूरा कराय के इन सरकार को वहन करना चाहिए जब विदेशों से चार्टर पें करकर हम लोगों को ला सकते हैं वापिस हिंदूस्तान तो फिर यह का खर्चागर सरकार वहन नहीं करेगी तो कॉंग्रेस पाटी आके इनके पूरा किराया उनका खर्चा वहन करेगी और हम इस मुश्किल घड़ी में इन गरीब लोगों को अकिला नहीं छोड़ सकते हैं और मैं समझता हूँ यह स्वागत योग्य है जो स्टेट्मेंट आज सुनिया जी ने दिया है और एन लोगों को मुश्किल और चुनौती पूर्ट समय में हम लोग पूरी साहता करने के लगते हैं